भाई चल आज पार्टी करते हैं।
पैसे नहीं है यार, और घर जाने में लेट होगा तो मम्मी से डांट सुननी पड़ेगी।
एक दिन मम्मी से डांट सुन लेगा तो मर नहीं जाएगा। और रही बात पैसे की, पैसा मैं दूंगा।
नहीं भाई, आज से उधारी खाना बंद।
तेरी तबीयत तो सही है ना?
हाँ, मुझे क्या होगा?
सोचने वाली बात है, रोज उधारी खाने वाला लड़का आज उधारी खाने से मना कर रहा है।
हाँ भाई, वो तेरी भाभी को मैच्योर लड़का पसंद है, इसलिए आज से मैं भी मैच्योर हो गया हूँ।
सही है भाई, पिंकी भाभी ने तुझे सुधार दिया।
पिंकी से तो मेरा ब्रेकअप हो गया है, अब तो मैं चंद्रमुखी के साथ हूँ।
क्या बात कर रहा है भाई, पिंकी से ब्रेकअप क्यों कर लिया तूने?
मैंने उसे एक रुपया वाला पल्स दिया था, लेकिन राहुल ने उसे पाँच रुपया वाला डेयरी मिल्क दिया। ये देखकर उसने मुझसे ब्रेकअप कर लिया।
ये तो बहुत बुरा हुआ भाई। वैसे ये चंद्रमुखी कौन है?
हमारे स्कूल के चपरासी की बेटी है।
बच्चों, क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो?
जी अंकल बोलिए।
असल में मुझे कब्रिस्तान जाना है, लेकिन मुझे वहाँ का रास्ता पता नहीं है। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि कब्रिस्तान कहाँ पड़ेगा?
भाई पैसे कमाने का आइडिया आ गया।
अच्छा, वो कैसे?
तू बस देखते जा। अंकल एड्रेस तो हम लोग बता देंगे, पर इसके बदले में हम लोगों को क्या मिलेगा?
मैं तुम लोगों को पल्स खिला दूंगा।
अंकल पल्स का नाम मत लीजिए, दिल दुखता है पल्स के नाम से।
अच्छा तो तुम ही लोग बताओ क्या चाहिए तुम लोगों को?
हम लोगों को पैसे चाहिए।
अच्छा बोलो, कितने पैसे चाहिए?
दो रुपया।
अरे बस दो रुपया के लिए तुम लोग ये सब कर रहे हो।
भाई कम बोल दिया क्या?
अच्छा ठीक है, तीन रुपया चाहिए हम लोगों को।
ठीक है ठीक है, दे दूंगा। अब बताओ एड्रेस।
यहाँ से सीधा जाकर लेफ्ट मुड़ जाइए, आ जाएगा कब्रिस्तान। अब दीजिए हमारा पैसा।
ये लो, तीन रुपया से ज्यादा है, रख लो।
भाई ये तो तीन रुपया से ज़्यादा लग रहा है।
रुक जा, तेरी भाभी से शादी का वादा करके आता हूँ। अब मैं भी कमाने लगा हूँ। चंद्रमुखी, अब मैं कमाने लग गया हूँ, बहुत जल्द हम लोग शादी कर लेंगे।
ये किससे बात कर रहा है?
बेबी, कभी मेरा साथ मत छोड़ना, मैं हमेशा तुम्हारा ख्याल रखूंगा।
किसी ने सच ही कहा है, प्यार अंधा होता है।